जी हाँ दोस्तों ये सब कैसे हुआ सोचा है कभी आपने कि ये सब चीजे आप करते और इसके साथ ही बहुत सारी ऐसी चीजे होती है जो स्मार्टफोन करती है लेकिन कभी सोचा है ये कैसे होता है सेंसर्स की वायर से आज के वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ कौन से कौन से सेंसर्स होते हैं सभी सेंसर्स के बारे में बताऊंगा क्या काम करते हैं उसका फायदा क्या होता है और स्मार्टफोन में आप उसे कैसे इस्तेमाल करते हो, सब कुछ बताने वाला हो लेकिन दोस्तों, सेंसर्स के बारे में बताने से पहले अगर पहली बार हमारे चैनल पे आए हो तो सब्सक्राइब करना मत बूलिए, बेल आइकन बजाए ये ताकि हमारे वीडियो के सब नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, ऐसी जबर्दस्त क्वालिटी, इन्फॉर्मेटिव वीडियो हम अप्लोड करते रहते हैं चलिए, उस्तों सबसे पहले बात करते हैं, जब ये फोन गिरा, तो ये मोशन जो डिटेक्ट होती है, वो करता है एक्सिलरोमीटर, जिया नाम में ही है एक्सिलरेशन, याने जोर से आगे बढ़ना, एक्सिलरेट करना तो ये जो मुवमेंट होती है, ये एक्सिलरेशन या फिर एक्सिलरेटर जो सेंसर होता है, वो आपको पता चलता है, आपके स्मार्टफोन को पता चलता है सिर्फ acceleration ही नहीं दोस्तो आप अगर portrait में रखते हो phone को या फिर आप जब landscape में करते हो तो automatically जब screen change हो जाती है वो accelerometer की वयसे होती है मतलब पता चलता है कि वह सीधा हो गया है जो movement आपके phone की है वो पता चलती है बट ये sideways या front ways movement ही कर सकता है वो round movement accelerometer को नहीं पता चलती है और दोस्तो वहाँ पे entry होती है gyroscope की इन फैक अगर एक sensor जो सबसे important है मैं कहूंगा gyroscope accelerometer भी important है बट उससे भी ज़्यादा क्योंकि final details जो है movement के जो final details है आप जब गुमाते हो phone को नीचे रखते हो उपर रखते हो यह सब करते हो यह सब कुछ gyroscope से पता चलता है कि कितना उपर गया कितना movement किया यह सब कुछ gyroscope करता है और आपको पता है कि movement कितना important होता है स्मार्टफोन को पता चलने में और दोस्तों ये final movement जो है इसका फाइदा होता है जब आप gaming कर रहे हो जिहां थोड़ा भी आप move करोगे precisely gyroscope बताएगा फोन को कि आप left में कर रहे हो right में कर रहे हो VR वीडियो आप YouTube पे देख रहे हो virtual reality वीडियो तो exact जो movement है उस हिसाब से gyroscope स्मार्टफोन को बताएगा और फिर आपकी जो screen है उसके हिसाब से change होगी ऐसे हजारों लाखों apps है जो gyroscope को इस्तेमाल करते हैं so gyroscope and accelerometer these are two very very important sensors चलिए बात करते हैं magnetometer की जी हाँ ये जो है ये especially navigation में बहुत important होता है क्या करता है basically it's a compass जी हाँ जो magnetic fields होते है आपके smartphone के surrounding वो detect करता है तो आपको पता चलता है कि ये north है ये south है especially सोचिए दोस्तों जब आप google maps इस्तेमाल कर रहे हो किस तरफ जाना है कैसे दिखाना है आप किधर जा रहे हो ये सब चीजे जो है मिलके gyroscope, accelerometer, GPS and magnetometer ये सब कुछ मिला के फिर वो आपको जो experience है वो मिलता है याद रखिए दोस्तों पहले मैंने आपको बताया हुआ है ये जो सब sensors है साथ में मिलके काम करते है और जिसकी वज़े से हमें जो एक beautiful experience मिलता है वो मिलता है चलिए दोस्तों बात करते हैं GPS के बारे में इडिज वाट Global Positioning System Earth के उपर आपका position कहां पे है वो ये sensor बताता है अगर इंटरनेट नहीं होगा तो भी अगर आपने Google Maps खोला हुआ है तो भी वो exactly बताएगा आपको जो movement होती है लेकिन बाकी details आपको नहीं आएंगे जब बाकी सब जो sensors हैं साथ में आते हैं इंटरनेट का भी इंटरनेट connectivity होती है तभी आपको एक beautiful experience मिलता है आजो बाजो में क्या buildings है रस्ते हैं क्या है ये सब पता चलता है GPS एक ही चीज करता है location आपका क्या है ये बताता है proximity sensor दोस्तो ये भी बहुत important होता है simple सा काम करता है basically ये sensor phone को बताता है कि बाई कितना distance है उसके बीच में मतलब smartphone में और जो दूसरा object है उसके बीच में समझे दोस्तो आपको एक phone call आया तब proximity sensor इस्तमाल होता है आपने phone को उठाया कान से लगाया अब ये जो distance है ये proximity sensor बताता है और जब ये बताता है तो जो screen है दोस्तो वो बंद हो जाती है disable हो जाती है नहीं तो आप जब कान पे रखोगे और आपका गाल लगेगा screen को तो unintended touches होंगे तो वो proximity sensor की वय से होता है so it knows the distance because of this sensor जैसे दोस्तों ये video कैसे लग रहा है I hope it is informative और अच्छा लग रहा है तो like जरूर कीजेगा चलिए दोस्तों आप बात करते है ambient light sensor के बारे में जी हाँ it is simple light sensor याने क्या जो बाहर की ambience है light है बाहर का जो ambience है वो जो light है वो ये sensor detect करता है और आपके smartphone को बताता है auto brightness जब आप रखते हो तो ये ambient light sensor ही इस्तेमाल करता है कि बाहर का light कितना ज्यादा है कितना कम है उस हिसाब से आपकी जो screen की brightness है वो decide करता है audio sensor जी हाँ audio sensor भी होता है लेकिन आप उसे जानते हो microphone के नाम से मुझे पता है बहुत सारे लोग ऐसे समझते होंगे microphone is not a sensor नहीं microphone is a sensor और ये sense करता है आवाज को तो basically आप जब phone call बात कर रहे हो तब ही ये microphone इस्तेमाल होता है आप जब कोई voice command दे रहे हो आपके smartphone को तब ही ये इस्तेमाल होता है या फिर आपका आवाज कितना कम कितना ज्यादा है ये भी find करता है microphone या फिर sound sensor या फिर audio sensor चले दोस्तों आप बात करते हैं fingerprint sensor की येस आजकल तो in-display fingerprint sensor आ गए है physical भी होते है बट जो चीज वो करता है sensor वो एक ही है आपकी जो fingerprint है उसे record करना store करना और फिर से जब आता है आप खोलने को जाते हो फिर से touch करते हो match करता है और फिर आपका phone खोलता है चलिए बात करते हैं अगले sensor के बारे में pedometer step counter जैसे नाम है वैसे ही है दोस्तों बेसिकली ये भी accelerometer gyroscope अगेरे इस्तेमाल करता है और सब से inputs लेके फिर आप कितने आपने basically count करता है कितने steps लिए और आपको बताता है आपकी activity so it is algorithm it is actual chip बट सभी जो sensors दूसरे हैं gyroscope, accelerometer उनसे input लेके फिर pedometer काम करता है दोस्तों अगला जो sensor है ज़्यादा smart phones में नहीं आता है लेकिन आपने आइफोन में देखा होगा pixel phones में देखा होगा मैं बात कर रहा हूँ barometer के बारे में ये basically आपका जो altitude है sea level से आप कितने उपर हो नीचे हो ये test करता है या फिर air pressure जो है वो इसके उपर से पता चलती है दोस्तों क्या आपको पता है कि आपके smart phone में thermometer होता है in fact हर एक smart phone में thermometer ये sensor होता है इसकी वज़ए से पता चलता है कि आपका अगर phone गरब हो गया जाधा गरब हो गया तो बन्ध हो जाता है तो ये thermometer की व içसे अगर thermometer नहीं होगा, जादा गरम हो गया, तो जल जाएंगे आपके parts, तो thermometer is a very important sensor, जो temperature बताता है आपको आपके smartphone का, और इसलिए हम कहते हैं, 40 degrees, 50 degrees, 50 degrees के ऊपर नहीं होना चाहिए, that is temperature sensor, दोस्तों अगला है heart rate sensor, simple है दोस्तों, बहुत सारे phones में नहीं होता है, लेकिन सभी phones ट साथ में जो optical sensors होते हैं, वो इस्तेमाल करता है, और फिर आपके heart beat जो है, वो test करता है, या फिर count करता है, next is infrared sensor, जिया बहुत सारे Xiaomi के phones में यह sensor आता है, बहुत सारे phones में नहीं होता है, basically infrared इस्तेमाल करता है, और आपका smartphone है, वो आप remote में convert कर सकते हो, जो normal TV के वागे remote होते ह है, वो IR, basically infrared इस्तेमाल करते हैं, remote चालू करने के लिए, communicate करने के लिए, और वही आपका smartphone करता है, IR blaster के साथ, NFC, दोस्तों Bluetooth जैसी ही यह technology है, मैं ज्यादा detail में नहीं जाओंगा, near field communication, Bluetooth थोड़ा दूर होगा, तो भी वो काम करेगा, लेकिन NFC जो होता है, यह sensor जब होता है 4 cm दो smartphone जिन में NFC है, वो साथ में आ गए, तो एक दूसरे के साथ communicate कर सकते हैं, data transfer कर सकते हैं, so that is NFC sensor, चलिए दोस्तों आप बात करते हैं, TOF sensor के बारे में, time of flight, आजकल बहुत सारे smartphones में आने लग गया है, तो basically यह depth count करता है, foreground और background के अंदर, तो आपके जो portraits होते हैं, वो ज्यादा अच्छे आते हैं, आपको जो portrait mode मिलता है, वो TOF sensor की वज़से और भी ज्यादा अच्छा हो जाता है, exactly TOF sensor आपको बताता है, कि आप आगे खड़े हो, और पीछे यह background है, तो background को soft कर दीजे, that is TOF sensor, और दोस्तों और भी बहुत सारे sensors हैं, जो आते हैं, किसी-किसी phones में आते हैं, जैसे soli radar sensor, नया sensor था यह, hand gestures के लिए इस्तिमाल किया गया pixel 4 में, ऐसे हैं, लेकिन यह जो मैंने बाकी के sensors बताएं, यह mainly बहुत सारे phones में आते हैं, जो commonly used हैं, वो बताएं, वैसे अगर आपको कोई और sensor के बारे में कोई सवाल है, पूछना है आपको, तो comment section में आज जरूर पूछ सकते हो, चले हो से इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो था, keep tracking